अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफा ZulekhasKitchen से। तो चलिए आज हम बनाते हैं एकदम बढ़िया सी मटन बिरयानी, मज़ेदार मुंबई स्टाइल, इनफैक्ट आलू <laughs> डाल के। अगर आप आलू नहीं डालना चाहते तो स्किप कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं रेसिपी आज की। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बिरयानी बनाते हैं आज की। चलिए, ये है साढ़े सात सौ ग्राम गोश्त, धोया हुआ है, चर्बी निकाली हुई है, दो तीन पानी से धो के नितारने मैंने साइड पर रख दिया था। आप एक बड़े से बाउल में डाल दीजिए। अच्छा, यूजुअली गोश्त ना मैं आधा किलो बोनलेस लेती हूँ और वन फोर्थ के जी हड्डियों के साथ लेती हूँ, पर आप चाहें तो पूरी, मैंने साढ़े सात सौ ग्राम लिया, आप चाहें तो पूरा एक के जी ले सकते हैं। यहाँ चार टेबल स्पून सबसे पहले तो अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दीजिए गोश्त के अंदर। अब आप चाहें तो पूरा जो पैकेट आता है ना बिरयानी के मसाले का, वो डाल दीजिए। कोई भी बिरयानी का मसाले का पैकेट डालिए और कोई भी कंपनी का होगा चलेगा, वो डाल दीजिए। या फिर अगर आपको घर का बनाना है तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर दिया है बिरयानी मसाले का, वो बना लीजिए और उसमें से है ना पाँच से छः टेबल स्पून डाल दीजिएगा। अब यहाँ पर मैं डाल देती हूँ एक कप भरकर प्याज, तकरीबन चार से पाँच मीडियम साइज़ की प्याज को मैंने बिरिस्ता बनाया था वो भी डाल दीजिए। एक कप दही डाल दीजिए फेटी हुई, और सारी चीज़ों को बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लीजिए। नमक अब आप चख लीजिए, अगर आपको डालने जैसा लगे तो डालिएगा, क्योंकि जब आप बिरयानी का रेडीमेड मसाला लेते हैं उसमें नमक होता है, और आप जब हम मसाला बनाते हैं तो कोई लोग डालते हैं उसमें मसाले में नमक, कोई नहीं डालता है। तो अब इस समय आप उस हिसाब से एडजस्ट कीजिएगा। बहुत अच्छे से मिक्स हो जाए तो इसे ढक कर एक घंटे के लिए फ्रिज में मैरिनेट होने साइड पर रख दीजिए। अगर आप मुंबई के हैं तो आप आलू ज़रूर खाते होंगे बिरयानी के अंदर, और कुछ लोग आलू नहीं खाते हैं तो वो ये स्टेप स्किप कर सकते हैं। वैसे अगर आप मुंबई बिरयानी बना रहे हैं तो ज़रूर डालिएगा आलू। तीन चार आलू लीजिए, छीन निकाल कर इसके ऐसे बड़े-बड़े पीस कर लीजिए और इसमें नमक डालकर पहले धो लीजिएगा, फिर नमक डाल दीजिए अच्छे से और मिक्स कर लीजिए। अब एक कुकर के अंदर तेल डाल दीजिए। मैंने तो जो फ्राई किया था ना बिरिस्ता, वही वाला तेल ले रही हूँ। और ये जो आलू डालकर इसे बार-बार चलाते हुए फास्ट आंच पर या फिर मीडियम आंच पर फ्राई कर लीजिए। आपने तब तक फ्राई करना है जब तक हमारे जो आलू है ना लाइट गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाते। मैंने मीडियम आंच कर दिया। अच्छा, लाइट गोल्डन ब्राउन होंगे ना तो तब तक समझिए ना एट्टी परसेंट तक हमारे आलू गल जाएंगे। हाँ, एकदम बड़े-बड़े पीसेस मत रखिएगा। चलिए, लाइट गोल्डन ब्राउन हो गए तो इन्हें निकाल कर नितार कर साइड पर रख दीजिए प्लेट के अंदर। कुकर का चूल्हा फास्ट आंच पर फिर से चालू कर दीजिए। अच्छा गर्म हो जाए तो चार मीडियम साइज़ के टमाटरों को बारीक काट कर डाल दीजिए और इसे बार-बार चलाते हुए फास्ट आंच पर फ्राई करें। तब तक फ्राई करें जब तक ये जो तेल नहीं छूट जाता और ये जो टमाटर है ये नम नहीं हो जाते और ऑलमोस्ट इनका पानी है वो ड्राई नहीं हो जाता, तब तक फ्राई करें। जब ऐसा हो जाए तो ये जो हमने मैरिनेट करी हुई मटन रखी थी वो निकाल कर इसमें डाल दीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
बोलकर और बार बार चलाते जाएँ और फास्ट आँच पर 10 मिनट तक भून लीजिए। बार बार चलाते रहिएगा। जब 10 मिनट हो जाए तो एक कप पानी जिसमें हमने मैरिनेट करके रखी थी ना मटन, उसमें डाल दीजिए। उसमें अच्छे से चलाकर हमारी जो ग्रेवी है इसके अंदर डाल दीजिए। इसे भी बहुत अच्छे से पहले तो एक बार मिक्स कर लीजिए। अब कुकर का ढक्कन लगाकर इसे तकरीबन फास्ट आँच पर एक दो सीटी खिला लीजिए। जब एक दो सीटी हो जाए तो स्लो आँच करके पंद्रह मिनट तक स्लो आँच पर रहने दे। जब पंद्रह मिनट हो जाए तो चूल्हे को कर दीजिए बंद। ये है साढ़े सात सौ ग्राम बॉईल करे हुए बासमती राइस। मैं आपको तरकीब बता देती हूँ। पानी दो तीन पानी से इसे धोकर अच्छे से बासमती राइस को साफ पानी में भिगाने रख दीजिए। पौना घंटा हो जाए तो साइड पर चूल्हे पर पानी रख दीजिए खूब सारा, उसके अंदर थोड़े गरम मसाले सारे डाल दीजिए, नमक डाल दीजिए। नमक ज़्यादा ही डालिएगा क्योंकि नमक चढ़ना चाहिए ना, हमेशा बिरयानी में नमक ज़्यादा ही डलता है चावलों के अंदर। उसके बाद थोड़ा सा नींबू का रस डाल दीजिए, तेल डाल दीजिए थोड़ा सा और इन्हें बॉईल कर लीजिए। तब तक बॉईल कीजिए चावल को जब तक एक ninety two ninety five percent गल नहीं जाते। जब नाइन्टी फाइव परसेंट हो जाए तो इन्हें निकाल कर ड्रेन कर लीजिए और साइड पर रख दीजिए। चलिए पंद्रह मिनट हो गई है, ठंडा हो चुका है, प्रेशर अच्छा निकल गया तो यहाँ पर मैंने खोल लिया और यूजुअली हो ही जाती है। आप चेक कर लीजिए अगर आपको चाहिए तो मटन हो गया है कि नहीं। अगर हो गया हो तो डायरेक्टली जो पतीली में आप बना रहे हैं बिरयानी उसमें डाल दीजिए, या फिर थोड़ा सा पानी डालकर फिर से एक दो सीटी खिलाने रख दीजिए। पर मेरा परफेक्टली गल चुका है मटन, तो यहाँ पर मैंने डायरेक्टली बिरयानी की पतीली में डाल दिया। अब यहाँ पर आलूओं को स्प्रेड आउट करके डालते जाएँ और थोड़ा सा जो मटन है ना उसे भी थोड़ा स्प्रेड आउट कर दीजिएगा, नहीं तो पता चला सब एक ही बाजू मटन के पीसेस हैं और बाकी के चारों ओर आपको मटन पीसेस नहीं मिल रहे हैं। इसका जो तेल है वो भी मैं इस तरीके से लेके डाल रही हूँ। और अब खूब सारी बारीक कटी हुई कोथमीर यानी कि हरा धनिया डाल दीजिए। आप चाहें तो पुदीना भी बारीक काट कर डाल सकते हैं, आप चाहें तो हरी मिर्चियाँ भी डाल सकते हैं, बट मैं हरी मिर्चियाँ नहीं डालती हूँ। अब ये जो बॉईल करे हुए चावल है, इन चावलों को डाल दीजिए, सारा फैला दीजिए। अब इसमें मैं एक कप दूध डाल देती हूँ ऊपर से, इस तरीके से चारों ओर फैलाकर डाल दीजिए। फूड कलर है तो ये इस तरीके से डाल दीजिए। और अब यहाँ पर खूब सारी बारीक कटी हुई कोथमीर यानी कि हरा धनिया डाल दीजिए। आप चाहें तो पुदीना भी डाल सकते हैं। और बिरिस्ता मैंने थोड़ा साइड पर रख दिया था, वो भी डाल देती हूँ। और इसके साथ साथ दो तीन टेबलस्पून जितना असली घी भी चारों ओर फैलाकर डाल दीजिए इस तरीके से। चूल्हा चालू कर दीजिए, स्लो आंच कर दीजिए और साइड पर है ना आप देख सकते हैं तवे को मैंने ना फास्ट आंच पर अच्छा गर्म कर लिया था। तो पहले तो मैं ये तवा रख देती हूँ, अच्छा गर्म तवा है। और ये हमारी बिरयानी का पतीला है, चूल्हा स्लो आंच पर है। ढक कर इसे कोई वज़न रख दीजिए और तकरीबन 20 मिनट तक इसे पकने दीजिए स्लो आंच पर।
चलिए 20 से 22 मिनट हो चुकी है, माशाल्लाह अच्छी भाप फूटी है और मैं चम्मच से चेक भी कर लेती हूँ। अगर क्लीन आती है इसका मतलब पूरी तरीके से हमारी बिरयानी हो चुकी है। चूल्हे को मैं कर देती हूँ बंद और ये जो नीचे का जो तवा है वो हटा दीजिए और इसे ढक कर उसके ऊपर वज़न रखे रहने दीजिए, 10 मिनट ऐसे ही रहने दीजिए। अब 10 मिनट के बाद हमारी लजीज बढ़िया सी मटन बिरयानी को प्लेट में निकालें और गर्मा गर्म सर्व करें तो कितनी मज़ेदार और लजीज है, आप देख सकते हैं माशाल्लाह। अच्छा, इसे आप चाहें तो किसी भी कचुम्बर के साथ सर्व कीजिए या दही वाला हरा कचुम्बर आता है उसके साथ सर्व कीजिए। वैसे मैं कुछ कचुम्बरों की रेसिपीज़ लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर डाल देती हूँ, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। अच्छा, अगर आपने वो जो पैकेट वाला मसाला डाला है वो तो आप सारा ही डाल देंगे, राइट? लेकिन अगर आप घर के मसाले की बना के डाल रहे हैं तो मसाला जो अगर आपने बनाकर रखा है, जो मैंने आपको लिंक दिया है उससे अगर आपने बनाया है तो आप क्या कीजिए, पाँच से छः टेबल स्पून वो डालने के बाद ना एक नींबू का रस बड़ा हुआ बड़ा निचोड़ कर हमारे जो मटन है ना, जिसमें मैरिनेट करने मटन को रख रहे थे, उसके अंदर डाल दीजिएगा। क्योंकि ये जो खटास है ना बाहर के मसालों के अंदर होती है, हम घर के मसाले बनाते तो उतनी खटास नहीं होती है। वैसे मैंने बिरयानी बहुत सारी मेरे चैनल पर बनाकर अपलोड की है, आप लोगों के लिए लिंक्स डिस्क्रिप्शन के अंदर, इनफैक्ट पूरा प्लेलिस्ट है बिरयानी सीरीज़ का, वहाँ चेक कर लीजिएगा। और हरी मिर्चियाँ आप डालनी हो तो आप डाल सकते हैं, मैंने नहीं डाली है।
तो है ना मज़ेदार रेसिपी आज की। अगर आप बनाएं तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा, मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। और अगर आपको थोड़ा अच्छी लगी हो ये रेसिपी तो लाइक ज़रूर कर दीजिए ये वाले वीडियो को, और उससे ज़्यादा अच्छी लगे तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इसके लिंक्स फॉरवर्ड कर दीजिएगा ये वाले वीडियो के। फिर से हाजिर होंगी एक नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।